जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। फिफ्थ अगस्त 2024 फिर से एक बार इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा, क्योंकि हो गई एक ऐसी घटना जिसका अंदेशा लोगों को पहले से हो गया था। जो भी कोई घटना होने जा रही है उसका कुछ ना कुछ अंदेशा, इंडिकेशन पहले ही भगवान कल्कि दे रहे हैं। नौ मिनट के अंदर, सिर्फ नौ मिनटों के अंदर हो गया वो खेल जिसके लिए जद्दोजहद चल रही थी। पलट दिया पूरा गेम भगवान कल्कि ने। तख्ता पलट हो गया ठीक बारह बजे। जी हाँ, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने रिज़ाइन किया, या यूं कहिए करना पड़ा। अब वहाँ पर सेना का बोलबाला, सत्ता सेना ने अपने हाथ में ले ली। अब पहले ही मैंने कहा था कि वहाँ पर हालात बिल्कुल सही नहीं है। ऑलरेडी अनलिमिटेड टाइम के लिए, अनिश्चित काल के लिए, इनडेफिनिट पीरियड के लिए वहाँ पर कर्फ्यू लग चुका है, इंटरनेट बंद है। हुड़दंगियों का, आंदोलनकारियों का वो हुड़दंग जो देखा नहीं गया पहले, दस लाख लोग रास्ते पर उतर गए। नहीं चाहती थी शेख हसीना सत्ता से अपने आप को अलग करना, रिज़ाइन करना नहीं चाहती थी। लेकिन इसके साथ ही एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कहा था आप लोगों को कि ये जो साल है इसमें जुपिटर का ट्रांजिट हुआ है टॉरस में, और जब जब जुपिटर टॉरस में आता है तब तब गुरुदेव बृहस्पति वो क्या करते हैं, सत्ता परिवर्तन ज़रूर कर देते हैं। और बहुत सारी जगहों पर यह सत्ता परिवर्तन का खेल देखा जा रहा है। लेकिन इसके माध्यम से क्या सिर्फ भगवान खेल खेल रहे हैं या कुछ मैसेज दे रहे हैं? जी हाँ, आने वाले समय के लिए बहुत बड़ा मैसेज। साउथ एशिया के तीन बड़े ये जो देश हैं, बांग्लादेश, उसके बाद श्रीलंका, वहाँ पर भी सत्ता परिवर्तन, पाकिस्तान, पहले भी यहाँ पर ये खेल हो चुका है, पाकिस्तान में भी, बांग्लादेश में भी और श्रीलंका में भी पहले भी ये भयानक खेल खेला जा चुका है। लेकिन फिर भी वहाँ पर सत्ता पर बैठने वाले लोग संभलते नहीं हैं, सुधरते नहीं हैं। सुधार ज़रूरी है, लेकिन आजकल कोई भी सुधरने को तैयार नहीं है और इसलिए पड़ रहे हैं डंडे। सोचिए कितनी बेइज्जती की बात कि खुद प्रधानमंत्री वो वहाँ से भाग रही हैं, चोरी छिपे ढाका एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया, पूरी तरह से शटडाउन।
क्योंकि उन्हें लंदन जाना है। भाग भाग के कैसे भी करके सेना के हेलीकॉप्टर में वो उड़ी वहाँ से और फिर पहुँची कलकत्ता, पश्चिम बंगाल, फिर वहाँ से दिल्ली और अब लंदन के लिए हो गई हैं रवाना। तो अपना ही घर जब छोड़ना पड़ता है, जिस घर में बहुत सालों तक राज किया, तो इंसान को तकलीफ होती है। लेकिन ये है भगवान कल्कि का खेल, कब किस तरफ घुमा दे किसी को नहीं पता। सत्ता पर बैठना आसान है, लेकिन सत्ता संभालना मुश्किल, वो भी तब जबकि भगवान कल्कि ने सत्ता को अपने हाथों में ले लिया है। तो किसकी दावेदारी होगी गलत, कौन सत्ता से बेदखल होगा, ये केवल और केवल भगवान कल्कि लेंगे। समय भी उन पर निर्भर करेगा, समय के समय के साथ ही वो काम करेंगे। लेकिन अब आने वाला सवाल कि अगली कड़ी कौन, अगला शिकार कौन भगवान कल्कि का। पाकिस्तान में भी खेला हो गया, बांग्लादेश में भी खेला हो गया, सत्ता परिवर्तन हो गया, श्रीलंका में ऑलरेडी हो चुका है, वहाँ भी श्रीलंका के राष्ट्रपति को भागना पड़ा था अपना ही देश छोड़कर। पाकिस्तान के भी प्रधानमंत्री को शेख हसीना को भागना पड़ा। तो अब अगला शिकार कौन? क्या ये यहाँ पर थम जाएगा? जी नहीं, ये तो अभी शुरुआत है। यानी यूं कहिए कि स्क्रिप्ट एक, लेकिन किरदार अलग-अलग। युग परिवर्तन का जो स्क्रिप्ट भगवान कल्कि लेकर आए हैं, उस स्क्रिप्ट में स्टोरी सेम है, लेकिन उसमें एक्ट करने वाले सब अलग-अलग हैं, यानी किरदार अलग-अलग बदलते जा रहे हैं। श्रीलंका हुआ, बुल्गारिया हुआ, पाकिस्तान हुआ, अब बांग्लादेश हुआ। चूंकि हमारा देश आज भी, अब भी 10 लाख लोग कम से कम सड़कों पर नहीं हैं। किसके खिलाफ? नरेंद्र मोदी के खिलाफ। अब तक हमारे देश में गनीमत है कि लोग अपनी बात करते हैं, तू तो मैं मैं भी करते हैं, आरोप भी एक दूसरे पर लगाते हैं, लेकिन फिर भी एक लिमिट के अंदर एक पीसफुल एटमॉस्फेयर मैं देख पाती हूँ। मेरे एक व्यूअर ने बार-बार मुझे कहा कि पश्चिम बंगाल के ऊपर एक वीडियो बनाइए। तो ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री हैं, वहाँ पर भी हालात बिल्कुल सही नहीं चल रहे हैं। वहाँ पर भी देखिए कि कब कैसे गेम पलट जाता है। संदेश खाली का जो मैटर अभी भी कोर्ट में है, ऑलरेडी जो वहाँ के महाराजा थे जिन्होंने अत्याचार किया, नहीं जा रहे थे जो अंदर, सिर झुकाकर उनको जाना ही पड़ा। तो अभी तो ये शुरुआत हुई है सत्ता परिवर्तन की, आने वाले समय में वन बाय वन सबका नंबर आने वाला है। किरदार से बदलते जाएंगे, स्क्रिप्ट एक ही रहेगी। तो अब जैसा मैंने कहा था, इंटरनेट के बिना भी लोगों को जीवन जीने की आदत डालनी पड़ेगी।
कर्फ्यू बांग्लादेश में लगा है, बाहर के कंट्रीज के हालात आप देखिए, हर कोई अपनी गद्दी पकड़कर बैठा हुआ है। अगर 10 लाख लोग सड़कों पर हैं, जो कि शेख हसीना का कहना है कि वहाँ पर आतंकवादी भी मिले हुए हैं, ठीक है, लेकिन कोई ना कोई तो रीज़न है कि इतने सारे लोग एक साथ सड़कों पर उतरे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप है। जो भी प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति हैं उनके साथ जनता का प्रॉपर कनेक्शन नहीं हो पा रहा है। जनता दुखी है और जनता ही जनार्दन है, बिठाती भी वही है, उतारती भी वही है। तो अब भगवान कल्कि पावर उसी के हाथ में देंगे जो प्रॉपर जनता की सेवा करने के लिए अपनी सीट पर बैठने के अधिकार को रखते हुए कर्तव्य का प्रयोग करेगा। अन्यथा कब कैसे किसको भाग खड़ा होना पड़ेगा अपने ही घर को छोड़कर, अपनी ही कुर्सी को लात मार के, ये तो आने वाला समय बताएगा। सेना के चीफ ने उनसे कहा, उनको संबोधन देना था देश के नाम, लेकिन उन्होंने कहा इतना भी समय नहीं है, बाहर भीड़ जो है कभी भी अटैक कर सकती है, आप मारी जा सकती हैं, जितनी जल्दी हो सके यहाँ से चले जाइए। और इसलिए उन्होंने रिज़ाइन किया। उनको कहा गया संबोधन देने के लिए भी वक्त नहीं बचा है। यही मैं आप लोगों से भी कहती हूँ कि वक्त नहीं बचा है, बदल जाइए, अपने आप को, अपने कर्मों को सुधार लीजिए, थोड़ा सा आध्यात्मिक बनिए, दूसरों को चीट मत कीजिए, झूठ मत बोलिए, किसी के बहकावे में मत आइए, अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल कीजिए। अन्यथा अपना ही घर छोड़कर जिस प्रकार आज शेख हसीना गई हैं, आने वाले समय में बहुत सारे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री अपने ही देश को छोड़कर भागेंगे। अभी तो एक के बाद एक ये खेल आगे बढ़ता चला जाएगा। देखते जाइए कि कल्कि के स्क्रिप्ट में, जो कि सेम स्क्रिप्ट है, एक ही स्क्रिप्ट है, लेकिन किरदार किस प्रकार वन बाय वन बदलते चले जाएंगे। तो बांग्लादेश में जो खेल हो गया, कितनी शर्मनाक ये बात है कि उन्हें बिना किसी संबोधन के देश को दिए हुए, अपनी बात रखे हुए उन्हें भागना पड़ा। ठीक 12 बजे उन्हें रिजाइन करना पड़ा। 9 मिनटों के अंदर पासा पलटा। और पहले भी ऐसा हो चुका है, ये नहीं कि अभी हुआ है। और ये होता क्यों है? 3 पॉइंट। सबसे पहला, या तो आर्थिक संकट जो कि श्रीलंका में हुआ था। दूसरा होता है कम्युनिकेशन गैप, यानी जो पीएम या प्रेसिडेंट होते हैं उनका पब्लिक के साथ, जनता के साथ नहीं होता है कम्युनिकेशन। और तीसरी बात है कि लोग भड़काते हैं एक दूसरे के खिलाफ। तो पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस एक कारण, इकोनॉमिक कंडीशन पुअर होना दूसरा कारण, और तीसरा कारण प्रॉपर वे में ध्यान नहीं देना प्रोग्रेस के ऊपर। आप जहां भी बैठे हुए हैं, राष्ट्रपति हैं या आप चीफ मिनिस्टर हैं या फिर आप प्रेसिडेंट हैं, जो भी पावर आपके हाथ में है, आप प्रोग्रेस देखिए। आज ममता बनर्जी भी वही कर रही हैं, हिंदू मुस्लिम करते चली जा रही हैं और मुस्लिम वोट को पाने के लिए वो लगातार हिंदुओं के खिलाफ जा रही हैं। संदेश खाली में यही हुआ, पीड़ित औरतें चीख रही हैं लेकिन उनके ऊपर अत्याचार किया शाहजहां शेख ने, लेकिन ममता बनर्जी मुंह खोलने को उनके पीछे तैयार नहीं, उनके अगेंस्ट मुंह नहीं खोले। अंत में प्रेशराइज किया गया, तब जाके उन्हें अरेस्ट किया गया। जेल में भी कॉलर ऊंचा करके वो जा रहे थे। तो पश्चिम बंगाल में भी आने वाले समय में बहुत बड़ा खेल होने जा रहा है, बताऊंगी मैं अगले वीडियो में या उसके बाद के वीडियो में। तब तक रखिए अपना ख्याल। समय नाजुक है लेकिन आप नाजुक मत बनिए, आपको बनना है इन्हीं नाजुक पलों में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, क्योंकि आपकी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ ही आपको लेकर जाएगी आने वाले समय में अपनी मंजिल की ओर। Thank you very much for watching my video.